विज्ञान के अनुसार, एक सांस में 500 ml oxygen के साथ साथ हवा में मौझूद ना दिखने वाले particles जैसे dust और smoke भी हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं, जो सेहत के लिए बहुत धानिकारक होते हैं. ऐसे नुकसान दायक माइक्रो पार्टिकल्स को फेफरो तक पहुंचने से रोखने के लिए हमारे रेस्पिरेटरी सिस्ट्रम में नाच्रल माइक्रो फाइवर जिने सीलिया कहा जाता है एक फिल्टर की तरह काम करते हैं, लेकिन समय और उम्र बढ़ने के साथ साथ फिल्टर स हबा, जो है लेटेस्ट टेक्नॉलजी के साथ निर्मित मक्यानिकल एर फिल्टर जो हवा को एक महीन जाली के माध्यम से फिल्टर करता है और हानिकारत करनों जैसे दूल और दूएं आदे को आपके शरीर में जाने से रोकता है ये लंग्स के नाच्रल फिल्टर की तरह ही क काम करता है और शरीर को हेल्थी ब्रीदेबल एर प्रदान करने में मदद करता है जिससे लंग्स का स्ट्रेस और वर्कलोड काफी कम हो जाता है और आपको मिलती है हर सांस में सुकून भरी जिन्दकी लगातार हावा को क्लीन करते हुए फिल्टर की अंदर के डर्स्ट और स कमा हो जाते हैं जिसकी वज़े से फिल्टर की क्लीनिंग कपासिटी कम हो जाती है इसलिए आवश्यक है सही समय पर हैपा फिल्टर को बदलने का समय है यह बिलकुल आसान है इसके लिए हम फिल्टर को सबसे पहले विज्वल चेक करेंगे यह नया हैपा फिल्टर है जो सफ यह है एक यूस्ट हेपा फिल्टर जब फिल्टर का रंग पूरी तरह से घहरा काला हो जाए तो समझ जाईए कि अब इसे बदलने का सही समय है ध्यान रखें इस कंडिशन में भी अगर फिल्टर को इस्तिमाल किया गया तो एर क्वालिटी बेहत खराब हो जाती है इसलिए हम strongly recommend करते हैं कि हेपा फिल्टर को समय समय पर चेक करते रहें और सही समय पर बदलें याद रखें हेपा फिल्टर की life cycle एक बार unpack होने के बाद शुरू हो जाती है भले ही इसे इस्तिमाल किया गया हो या नहीं क्यूंकि इसकी efficiency unpack होने के बाद से कम होनी शुरू हो जाती है इसल के लिए regular interval पर इसे बदलते रहें साल में एक बार हमें carbon filter बदलना भी जरूरी है याद रखें हेपा filter आपके air purifier का सबसे जरूरी हिस्सा है इसलिए सुनिश्चित करें कि आप इससे नियमित अंत्राल में बदलते रहें हमेशा याद रखें contaminated air शरीर को नुकसान पहुंचा करती है और लंबे समय में health को खराब कर सकती है इसलिए अपने और अपने परिवार की सुरक्षा के लिए regular समय पर इस filter को बदलते रहें और स्वस्त रहें